प्राइब्स के होते हैं पहला चारो पैरा बोला आपको पता होना चीए बोलो कि सर प्लीज आप कोशन पर पर मैं बोलो कि जरूर अगर आपने ये चीज़ों को देखा तो वीडियो को नीचे आप बाता है और आज हम लेक्चर नंबर स्टेकेंड डबल इंटीग्रल का लेने जा रहे हैं और इस लेक्चर में हम बहुत इंपोर्टन टॉपिक कवर क इंटीग्रेशन दोस्तो इसके उपर अगर आप उनिवर्सिटी एक्जाम के कोश्टन पेपर को देखोगे तो उस टाइप के कोश्टन इसके उपर पूछे गए हैं अब चलो वन बाइवन में आपको बताने जा रहा हो कि इसके अंदर हमें क्या क्या चीज़े बेसिक आनी चीए जो अगर आप सिस्मेटिक अगर अच्छे सा सुनोगे देन आप इस टाइप के कोई भी कोश्टन को दोस्तो सौल कर सकते हैं सबसे पहले जो बेसिक है जो हमने नाइंध क्लास में दोस्तो पढ़ा है आपको पता होना चीए इसको हम क्या होलते है एक्स एक्सिस और इ बेसिक में सब चीजे रिवाइज कर Product ने है कि से डिफिकल्ट से डिफिकल्ट बच्छों को बहुत इजी तरिके से समझ में आता है अब दोस्तों आपको पता है एक्स एक्सिस का जो प्डी क्या होता है नहीं पता है तो अभी पता कर लो एक्स का इक्वेशन वाइक्व ज क और y axis का equation x equal to 0 देखों यह x है, इसका just उल्टा कियाएगा y equal to 0 और यहाँ पे दोस्तों कियाएगा x equal to 0 प्लीज इसे अपने दिमाग में note down अच्छे से कर लेना इसके बाद इतनी चीज़े अगर आपको समझ में आ गई अगर suppose मुझे कोई line draw करना है x equal to 5 अगर मुझे draw करना है तो मैं कैसे draw करूँगा दोस्तों x equal to 5 अगर मैं कभी भी line draw कर रहा हूँ हमेशा याद रखना x equal to अगर कोई भी line draw कर रहा हूँ तो parallel to y axis यह याद रखना यह जो y axis है इसके parallel में मैं draw करूँगा हमेशा याद रखना अगर x equal to 5 अगर मुझे यह line अगर मुझे draw करना है तो मैं यहाँ पर 1 लिखूंगा, यहाँ पर 2 है, यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 4 है और suppose यहाँ पर 5 है, तो यहाँ पे से वो कुछ line जाएगा तो यह क्या होगे आपका x equal to 5 वाली line तो हमेशा याद रखना, अब बाजू में लिख लो, कि अगर हम कभी भी x equal to अगर कोई भी line draw कर रहे हैं दोस्तों, तो हमेशा वो हमारा y axis को क्या होगा दोस्तों parallel होगा, सेम अगर मैं यहाँ पर दूसरा एक line ले रहा हूँ y equal to 2, अगर मैं इस line को अगर मुझे draw करना है, तो देखो मैंने पहले सबसे हले यह किया, यह करने के बाद, यह line मेरा क्या होगा, जैसे यह parallel to क्या था, parallel to क्या था दोस्तों, यह जो मेरी line है, x वाली जो line है, दोस्तों क्या था, parallel to y axis, तो वैसे ही, दोस्तों, अगर y equal to, अगर हमें कोई भी line दिया है, तो आप मुझे बता सकते हो, यह क्या आएगा, parallel to x axis, यही, देखो, आपको, सम क्यों नहीं समझ में आता है, यह सब basic चीजों की वज़े से, अब आपको, यह अगर basic चीज़े अगर समझ में आ गई ना, तो आप देखो, diagram को बहुत अच्छे से solve कर लगा, याद से मेरा first lecture आप अच्छे से, देख लेना, अगर आपने अभी तक zero to axis, यह हमारा x-axis है, आपड़ो, यहाँपे क्या होगए 1 होगा होगा, यहाँपे क्या होगा, यह वजगा नीजह साइड में minus होता है, तो यहाँपे यह line राइन रोओ होगी, तो आपको पता होना अच्छी, देखो, यहाँपे, यह x-axis है, y equal to, रहेगा, तो x एक्स एक् examples में, then इतनी चीजे होने के बाद आपको क्या पता होना चीज, इतनी चीजे होने के बाद, दोस्तों आपने equation of ellipse, equation of circle, equation of line, ये सब चीजे आपने पढ़ा था, but देखो ये हमारा quadrant system है, कभी भी एगर कोई भी line, y equal to mx, इस form में है, कभी भी एगर कोई भी line, y equal to 5x, y equal to 3x, y equal to 4x, हमेशा याद रखना, या y equal to x, हमेशा याद रखना, वो origin से पास होगा, कहां से पास होगा, origin से, और उस line का equation इस तरह से आता है, ये हमेशा याद रखना, अगर कभी भी ये equation निका, तो ये line ऐसा draw कर देना, जिससे आपको graph draw करना है, पुरा का पुरा आ जाएगा, next, अगर दोस्तों, ये यहाँ पे, y equal to mx, प्लस c है, अगर इस तरह से है, तो यहाँ पे same graph, same यहाँ पे graph, ये value यहाँ पे change हो जाएगा, और ये जो line है, origin से नहीं पास होगा, कि यहाँ पे ऐसा है, इसका equation ऐसा आ सकता है, 2x प्लस 2, अगर समझों, यहाँ पे c का value 2 है, तो ये 1 है, ये 2 है, तो ये line यहाँ से पास होगा, तो ये पूरा का पूरा, आपको मैं basic बताते जा रहो, अगर यहाँ पे ऐसा equation हा, अगर y equal to 2x होता, मुशली ऐसा equation आएगा, y equal to 2x, तो आप हमेशा इस तरह से ड्रॉख कर रहें, बड़ प्लस 2 आ गया, तो आप जश्ट थोड़ा से उपर ले लेना, अब next है, हमारे बास parabola, four types के होते हैं, पहला, चारो, parabola आपको पता होना चीए, बोलो कि sir, please आप question पर आजाओ, पर मैं बोलूँगा कि please, जरूर, अगर आपने ये चीजों को देखा, तो वीडियो के नीचे आप बात में बहुत अच्छा comment करोगे, कि sir, मज़ा आगया, ये lecture इतना difficult topic आपने बहुत easy कर दिया है, अब देखों, यहाँ पे, अगर आप इसे करना चाहते हों, तो सबसे जले आप यहाँ पर क्या करोगे, अगर देखो ये parabola, एक हमारा parabola ऐसा होता है, दूसरा parabola हमारा ऐसा होता है, एक parabola हमारा इस तरह से होता है दोस्तों, एक parabola अपना इस तरह से रहता है, चारो ही parabola आपको पता है, अब अगर आप इसके equation को लिखोगे, इस पराबोला के equation को आप लिख रहे हो, तो y square equal to 4ax, आप इसे कैसे दिमाग में रखोगे, आप हमेशा देखा करो, की square किसको नहीं है, x को square नहीं है, और x के हमारा plus है, तो x का आपको पता होना चीए, ये x का plus side है, ये x का minus side है, उपर वाला y का plus side है, और नीचे वाला y का minus side, please बहुत basic से चीज़ों को समझो, और इसी के उपर पूरा का पूरा आपका double integration और triple integration, पूरा का पूरा पूरा पार्ट है, अगर ये चीज़े अगर आपने समझ लिया, तो बहुत अच्छा confidence आपके अंदर आ जाएगा, अब दोस्तों ये आपने इसका equation लिखा, same, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे, यह हमारा parabola yx इसको touch है, इसलिए कि आएगा y square equal to, अब यहाँ पे दोस्तों, अगर आप देखोगे तो मेरा parabola x के left hand side में, यहाँ पे right hand side में था plus, अगर left hand side में तो दोस्तों यहाँ पे काएगा, minus 4ax, तो यहाँ पे हमारा x minus, अगर कभी भी x minus में, तुरंट यह वाला diagram तो, यह वाला diagram तो बहुत अच्छे समझ लेना, यह बहुत सारे question में दिखाई देगा, y square equal to 4ax, अब दोस्तों यहाँ पे अगर parabola, अब जब हमारा जो parabola touch कौन से axis को है, अगर आप देखोगे तो x axis को touch है, तो अब यह equation x equal to आ जाएगा, और य y अगर अपना minus है, x square equal to 4by, और सबोज यह minus में है, तो हमारा parabola नीचे है, देखो y square equal to 4x, x plus है, parabola x plus के side, x अगर अपना minus में है, तो parabola minus side में, y अपना अगर plus है, तो parabola उपर y axis पे है, और y अगर minus है, तो नीचे है, प्लीज यह चारों चीजों को अच्छे से दिमाक में बिठा लेना, अब आपने 12th क्लास में एक concept आपने पढ़ा होगा, जो मैं यहाँ ही पर आपको explain कर देना चाहता हूं, कि अगर आपने कोई भी parabola draw किया, for example, आपका कोई parabola ऐसा है, y square equal to, suppose मैं कौन सा अला पैराबोला ले रहा हूं, यह है, चलो मैं यह अला पैराबोला ले रहा हूं, x square equal to minus y plus 2, इस तरह से अगर आपका equation आए, x square equal to minus y plus 2, अब minus y है, मतला आपने को समझ में आ रहा है कि अपना पैराबोला यहाँ नीचे आएगा, बड़ दोस्तों, यह जो पैराबोला है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे plus 2 extra आ गया है, तो यह पैराबोला ऐस बनाओगे तो wrong हो जाएगा, इस case में, इस case में याद रखना, अगर suppose यहाँ पे plus 2 है, तो पैराबोला उपपर 2 step बढ़ेगा, और अगर minus 2 है तो पीछे 2 step आएगा, मतलब समझ में आना है, अगर plus 2 है तो उपर आएगा, और यहाँ माइनस 2 होता तो वही पैराबोला नीच हो जाएगा, वही अगर suppose minus 2 होता, यही equation ऐसा होता, x square minus y minus 2, तो यही सेम पैराबोला, minus 1, minus 2, यहाँ पे नीचे जो होता, प्लीज यह चीज़ को भी अपने दीमाग में विठा लो, वीडियो को फिर से एक बार पीछे देखो, वैसा तो सम में मैं revise कराऊंगा, इतनी आपको क्या करना चीए, कोई circle है, और, अगर कहीं पे भी आपको ऐसा equation दिखाई दिया, x square plus y square equal to 1, अगर इस तरह से equation दिखाई दिया, तो समझ जाना है, यह circle का equation है, हो सकता है, यह equation इस form में भी हो, y equal to under root of 1 minus x square, हो सकता है, यह ऐसा भी हो, x equal to under root of 1 minus y square, और, अगर यह दोनों square है, अगर इस form में अगर आपका, यह तीनों form अगर आपको दिखाई दे रहा है, तो समझ जाना कि हमारा circle है, और दोस्तों, यहाँ पे जो radius है, देखो, यह आपको standard circle का equation पता, यह 1 है, अगर समझ यहाँ पे 16 है, 16 है, तो आप उसको square form म convert करोगे, तो क्या हो जाएगा, जैसे 1 है, तो 1 का square होगा, 16 होगया, तो किसका square होगया, 4 का, अगर समझ वहाँ 7, 7 किसी का square नहीं होता, तो इसको root में लेके square कर दो, मदब root 7 है, तो यहाँ से अपने को radius टूरंद मिल जाएगा, जैसे 16 का square करेंगे, तो 16 किसका square है, 4 का, त square है, तो यहाँ पर अपने को क्या मिल गया, 1, 0, 7 जो है, वो किसी का भी square नहीं है, तो हम root 7 में लेके, मैंने इसके पहले भी आपको बता है, root 7 में लेके, हम उसको square में convert कर देंगे, square में convert कर देंगे, यहाँ पर finally हमारा radius हो गया, root 7, 0, तो इस तरह से आपको यह भी situation ऐसा है, यहाँ 0 है, यहाँ पर 1-x square और इस तरह से है, और यहाँ पर समझो 0 है, और यहाँ पर 5 है, आपको तूरंग समझना चाहिए, और यहाँ पर जो भी लिखा हुआ है, अगर सबूसर यहाँ पर उन्होंने dy, dx लिखा है, अब यहाँ पर आपको change the order में क्या करना है, इसका मतलब तो मैंने आपको पहले वाले lecture में बता दिया, दूस्तों यहाँ पर x है, मतलब यह y वाला है, और यह y वाला है, मतलब यहाँ dy, perfect है, और जो यह वाला बचा तो यह कुन सा होगा x वाला, अब आपको क्या करना है, position change करना है, यह वाला यहाँ यह वाला यहाँ पर position change करते टाइम, diagram बना के position change करना है, मतलब आप देखो, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, यह मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, अब आप अगर इसका position change कर रहे हैं, तो यहाँ पे अगर आप position change करोगे, तो यहाँ वाला आपका limit आप x के form में बन जाना चीए, और यहाँ limit आपका कौन से form में आ जाना चीए, य के form में, जस्ट इसका उल्टा, और अगर यह x के form में है, तो दोस्तों यहाँ पे पहले क्या जाएगा dx, देन आप यहाँ पे dy लिखो, और beach का content जो है, उसके according जैसे आप integration solve करते तो वैसी ही, अब आप बोलोगे सर, यह कैसे करते हैं मैं question solve कराऊंगा तो आपको समझ में आएगा, तो आपको इतनी चीज़े अपने दीमात में क्या करना है दोस्तों, बना के रखना है, इसको पहले हम क्या करेंगे, diagram ड्रॉ करेंगे, then उसके अगर मैं आपको बताऊंगा कि strips आपको कैसे ड्रॉ करना है, बच्चों को diagram करना बहुत ज्यादा टेंशन का काम लगता है, एक और सीच में आपको बता दो कि कभी भी, अगर आप x का point लिख रहे हो, तो आप ऐसे जाना है, कभी भी अगर आप y का value लिख रहे हो, आपको ऐसे जाना है, मतलब नीचे से उपर जाना है, चलो आप some solve कराऊंगा, तो यहाँ पर हमने first question लिख दिया है, बहुत अच्छे से बहुत आराम से first question solve करेंगे, कि आपके दीमाक में बहुत अच्छे सीज़े बन जाए, सबसे पहले अगर मैं question को अच्छे से देखूं, तो यहाँ पर देखो यह क्या हो गया मेरा y, यह क्या हो गया दोस्तों मेरा y, य यह भी क्या हो गया मेरा x, मतलब इसको मुझे क्या करना है, रिप्लेस करना है, अब सबसे अले आप सभी के equations को लिख दो, यहाँ पर देखो मैं लिख रहा हो x equal to 0 है, यहाँ पर दोस्तों x equal to 2 है, यह भी मैंने लिख दिया, सेम ऐसे अगर यहाँ पर आप लिखोगे तो y equal to 0 है, और यहाँ पर क्या है, दोस्तों y equal to 4 minus x square, यह बहुत ज्यादा important है, अब यह तीनों तो कुछ नहीं होगा, पर इसको हम थोड़ा बहुत solve कर सकते हैं, solve करते टाइम इसको systematic, कभी भी जो square होता है, देखो, यह देखो, आप अगर देखोगे, आगे, देखो, यहाँ प करेंगे यहाँ पर दोस्तों, यह जो x square है उसको plus करेंगे, x square को plus करना है तो यहाँ पर आजाएगा, और finally, यह y वहाँ भेजेंगे तो यहाँ जाएगा, minus y plus 4, अब आपको यह समझ जाना कि यह भी किसका equation है, पैरा बोलागा, x square आया ना कुछ, और something यह आया, थोड़े द भी आपके limits दिये हुए हैं, उसको आपको लिख दो, the second step हमें क्या करना है, दोस्तों diagram ड्रॉ करना है, diagram ड्रॉ करना बहुत easy है, देखो यहाँ पर मैं diagram ड्रॉ कर रहा हूँ, सबसे पहले देखो मैं यहाँ पर quadrant system त्यार कर दे रहा हूँ, और mostly यहाँ पर सब values first quadrant के ही दिख यहाँ पर सबसे पहला ना आपको single वाले equation को plot नहीं करना है, सबसे पहला आप यह वाले equation को, जैसे आपको कोई पैरा बोला है, line का equation दिया हो, जैसे y equal to 4mx, ऐसा कुछ दिया हो, 3mx, 2mx, ऐसा कुछ दिया हो, या तो circle का equation है, पहला आप वो plot करो, then remaining equation, तो देखो x square minus y, and दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे, थोड़े दर पहले ही बोला, plus two matter है वहाँ पे, इसलिए मैंने, अगर आप मेरे वीडियो को अच्छ देखोगे, तो basic से सब चीजे समझ में आए, कि थोड़ा सा time लगता है मेरे वीडियो में, थोड़ा सा मेरे वीडियो बाकी लोग comparison में lengthy होता है, पर चीजे मस समझ में आती है, कि इसके बाद आप कोई भी sum, एक sum भी अगर आपने देख लिया ना, आप कोई भी sum solve कर सकते हैं, अब यहाँ पे अगर मैं diagram draw करूं, तो मेरा actual में parabola यहाँ पे होना चीए था दोस्तों, पर problem यह है, कि यहाँ पे plus four है, म four step उपर आजाएगा, four step उपर आजाएगा, मतलब यह parabola मेरा पूरा का पूरा ऐसे आजाएगा, अब ऐसे parabola आगया, यह चाहिए तो अंदर के points को चाहिए तो आप हटा दो, डारेक वही लिखो, और अगर लिखना है, तो लिख भी सकते हो, छोटे में लिख दो, one, two, three, अब हमने parabola यहाँ पर draw कर दिया, अब parabola जो हमारा draw हुआ है, अब parabola draw होने के बाद, इसको tick mark कर दो हलका सा, यह हाँ यह हो गया, अब y equal to zero आपको मैंने बोला है, y equal to zero हमेसा x-axis का equation है, x-axis यह है न दोस्तों, यह y equal to zero, यह भी हमारा equation है, यह भी हो गया, then इसके बाद, चाहिए तो आप इसे marking भी कर लो, इस color में तो समझ मैं आगा चलो, यह वाली line भी हो गई, अपनी line number से के, perfect, अब अपने को कुछ ऐसा close region दिख रहा है, देखते कि अपना reason था है, यह भी हो गया, अब next है, x equal to zero, x equal to zero अगर आप देखोगे तो यह है, यह आपका क्या x equal to zero, तो दोस्तो, यह भी हमें मिल गया, अब अगर आप देखोगे ध्यान से, तो अपना reason उपर है, या तो यह reason हो सकता है, अभी तक हमने तीन plotting कर दिया है, यह भी plot हो गया, यह तीनों plot हो गया है, अब बस अपना reason, यह यह होगा, यह तो यह होगा, अब वो देखते हैं कि, अ पास्ट प्लॉटिंग एक बाग की है, अब x equal to 2 बाग की है, मतलब x equal to 2 मतलब उस side, प्लस side में, आपको पता इस side x minus होता है, पर अब मुझे नहीं पता कि यह line मैं under draw करूँग, यह वाला point मुझे नहीं पता, अगर यह वाला point पता चल जाएगी, अगर सब्स यह point 1 है, तो म अगर यह point 2 है, तो हो सकता line इसी पे से चले जाए, तो पहले अपने को यह find out करना है, तो मतलब यहाँ पर मैं एक point ले ले रहा हूँ, a ले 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 रहा हूँ, तो अपने को क्या करना है, सबसहले a का coordinate find out करना है, तो देखो इस time पे हमेशा देखा करो, अब तो मुझे एक इस तो पता चल गया, इसको देखके कि अपना region उस side में, तो आप अपने अगर बुक में देखो गया है, तो आपके बुक में इतना ही diagram दिया रहता है, पर आप इतना पूरा systematic आपको diagram ड्रॉ करना है, आपको कई से पता चलेगा कि कौन सा आपका diagram है, मैं इस side क्यों नहीं यह भी आपको समझना चाहिए, मैं इस side इसले नहीं raw कर रहा हूँ, क्योंकि यह x equal to 2 जो है उस side, गहां अगर x equal to minus 2 होता तो reason इस side ले ले लेता, अगर suppose देखो फिर से explain कर रहा हूँ, अगर suppose आपको किसी confusion नहीं रहा है, देखो यह reason हो गया मेरा पहला, दूसरा यह reason हो गय आएगा मालूम नहीं, इस side नहीं आएगा, तो इससे पता चला कि यह उपर ही अपना region है, अगर मैं नीचे का region लेता हो, तो यह वाला graph cancel हो जाएगा, तो इसले उपर ही लेना होगा, अब यहाँ पे मुझे सबस्याल है, A वाला point find out करना है, और यह भी मैंने सीखा है, और direct, direct भी लिख सकते हो, इसको step voice नहीं लिखोगे, तो भी चलेगा, पर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, find coordinate of A, A का अपने को coordinates find out करना है, अब किसी भी point का अगर आपको coordinates find out करना है, अगर A का अगर आप diagram देखोगे, तो A diagram पे यह दो intersection हो रहे हैं, कहीं पे भी अगर आपको coordinates find out करना है, जैसे अगर समझो कोई बच्चा है, पता करना है कि यह किसका बच्चा है, तो उसके मम्मी या पपा का अगर आप वहाँ पे DNA अगर आप check करोगे, तो आपको तूरंट पता चल जाएगा, तो इसके भाई यह मम्मी और पपा है, आपको यहाँ check करना है, और इस point क आप तूरंट पता कर लो, मतलब यह दोनों equation को आप solve कर लो, यह किसका equation है, पैरावोला का equation है, इस पैरावोला का equation कहा है दोस्तो, y square equal to minus y, sorry, x square equal to minus y, 4, यह वाले line का equation कहा है दोस्तो, y equal to 0, बस आपको यह दोनों को solve करना है, देखो मैं यहाँ systematic लिख रहा हूँ, आप इत जाएगा, plus 4, तो finally x square equal to 4 हो जाएगा, finally x equal to square वहाँ पे जाएगा, तो 4, then x equal to plus minus 2, तो x का जो value है दोस्तों plus minus 2, तो उस time पे आप y का भी value निकाल सकते हो, य का भी value निकाल सकते हो, पर आपको पता है कि यह x axis है, आपको पता है x axis है, तो y 0 ही होने आला है, तो आप direct भी लि plus 2, तो यह 0, और यहाँ plus 2, इस side का आप नहीं लिखो के तो भी चलेगा, आपको मतलब उस side से, अब आपको पता चलेगा कि अगर यह 2 है, तो हमारा x equal to 2 वाली line दोस्तों यहाँ ही से जाएगी, तो यह x equal to 2 वाली line को मैं यहाँ से pass कर रहा हूँ, तो यह क्या हो गया, x equal to 2 तो अब सीधा सीधा मुझे पता चल गया कि मेरे जो maximum graph है वो इसी side में, देखो यह वाली भी line इधर है, यह वाली भी line इधर है, यह वाली भी graph इधर है, और यह वाली भी इधर आगे तो maximum मेरे को यहाँ पर focus करना है, अब यहाँ पर focus करते time, अब लग बग आपका question solve होने अब आपको यहाँ पर आप अपने book में check करोगे, तो strip बना हुआ है, बहुत सा लोगर strip नहीं बना होगे, तो भी आप some solve कर सकते हो, आपका reason आपको पता चल गया, यह A है, यह O है, और यह B है, और देखो यह 4 है तो इसका भी आप coordinates निकाल सकते हो, यह कौन सा axis है दोस्तों axis कौन सा ही है, आपको पता होना चाहिए, यह AXE से Y है, तो मतलब इसका X coordinate 0 होगा, तो यह 0 हो गया और यह 4 होगया, तो यह भी आपको coordinate पता है, यह पूरा का पूरा reason अपना है, यह पूरा का पूरा reason अपना है, तो आप इसे direct भी solve कर सकते हो, पर आप अगर अपने book में द सकते time, आपको यह value देखना है, तो इस वाले integration के उपर यह वाला मत देखो, यह value किसका 4 minus X square, क्या है, 4 minus X square है, और यहाँ पे 0 to 4 minus X square मतलब X आया न, तो parallel to X axis बनाना है, क्या बनाना है, parallel to X square, X axis, तो यहाँ पे देखो 4 minus X square, 0, यह हमेसा check किया, अगर अगर समझों, यहाँ यहाँ पे 0 होता, 4 minus Y square होता, तो, श्रीप जो है parallel to Y axis, प्लीज याद उठना, तो X square है, तो कहीं पे भी, कहीं पे भी ऐसा fix नहीं है, देखो, यह X axis है, इसके parallel में श्रीप बना दो, एक श्रीप हमने द्रॉ कर दिया, अब यहाँ पे हमने श्रीप द्रॉ कर दिया, वही अब देखो, यहाँ पे मैं change कर रहा हूँ, यहाँ पे लिख देना कि change the order of integration, अब देखो, integration का order change होने वाला है, और यहाँ पे जो भी sum लिखा है, उसको मैं वैसी लिख दे रहा हूँ, X equal to E raise to Y, 2Y upon 4 minus Y, dy, dx, हमने सब लिख दिया, अब यहाँ पे, अगर आप देखो कि यहाँ पे Y के values थे, तो अब यह Y के values यहाँ पे आ जाएंगे, मनलब यहाँ पे यप आ जाएगा, पहला अला आप Y आ जाएगा, तो Y एगर check करना है तो थोड़े देर पहले मैंने बोला था, देखो, Y अगर check करना है तो आपको ऐसे से जाना है मतलब अपना reason यह अपना reason यह तो इसमें एगर जाना तो आपको आपको पता है तो आपको पता है भूर्ब ले लेना कभई भी अगर आप य जा रहे ज़ा रहर है तो य को आपको कैसे चेक करना है ऐसे फ्लीज यह अब यहां पे आपने यहां पे लिखा 0 यहां पे आपने लिख दिया 4 देखो फिर से समझो यहां पे दिखाई दे रहा है यह x वाला है तो आपको क्या करना है इसको यह जो y वाला है इसको पहला कर देना यह x वाले को replace करके y वाला बनाना है y वाला बनाना है तो यहां पे y क यहां पर लिख लो फिर नेक्स टेप में रखना है आपको ध्यान रखना है कि यह जो एरिया है वह कहां से जा रहा है तो पहला यहां से सब्सक्राइब इस बखना है याद करके अच्छे से रख लो और वीडियो के बाद तो बहुत अच्छा करने आरी है अब यहां को सबसहले इस लाइन का कर दो बखने को बखना है यह पे यहां पिए डिए जयागा दो बखना दो है तो हमारा जो फाइनली यहां पर तच हो रहा है देखो यहां पर इसको मत ले ले मारे पास एकवेस्टन है x square equal to minus y plus 4 finally इसे मैं ऐसे ही लिख सकता हूँ x minus y 4 पहले ले लिया minus y बात में अब यहाँ से मुझे x का value निकालना था x equal to और यह under root में अब मैंने यहाँ पे plus minus क्यों नहीं लिखा क्योंकि भाई यह x का plus side ले रहा हूँ इस side नहीं आ रहा हूँ minus side बे नहीं आ रहा हूँ इसलिए x equal to plus फानली यहाँ पे x equal to क्या आएगा दोस्तो 4 minus y जो फिर से एक बार repeat कर रहा हूँ चाहिए तो वीडियो को भी आप repeat कर सकते हो यह सबसेले यहाँ पे x x था तो यहाँ पे y y आना है y y आने के लिए आपको ऐसे जाना है y का starting कहां से ओरा zero से ओरा ending कहा है four है वही x का आप चालू कर रहे तो x का आपको graph देखना है कि यह अपना street कहां से यहाँ से यह यह वाले graph पे touch है पहले यह वाले graph पे touch है यह वाले graph का क्या x equal to zero equation है फिर यह वाले graph पे touch है तो यह वाले graph का equation क्या है दोस्तो x square यह वह यहाँ पे लिखा है x square equal to minus four minus y plus four तो finally मैं minus y को पीछे कर दिया four और square को उदर भेजा तो root हुआ आप बोलो कि सब plus और minus आएगा हम x का plus side ले रहे minus side नहीं ले रहे तो इसलिए फ्लस आएगा तो finally मैंने यहाँ पे सब चीजे लिख दी अब यह पूरा का पूरा question दोस्तो पूरा का पूरा यह question कैसा हो गया पीछे की तरह हो गया जैसा मैंने first exercise में solve किया तो इतनी चीजे around मैंने अब भी 27 minutes के lectures को बनाया है बैट इतनी चीजे आपके लिए बहुत ज़्यादा important थी अब देखो यहाँ पे अगर आप इससे solve कर रहे हैं अब देखो मैं इसी को अच्छे से लिख दे रहा हूँ यह देखो 0 to 4 लिख दे रहा हूँ और यहाँ पे 0 है और यहाँ पे रुट of 4 minus y अब यहाँ पे यह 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 एक से e रिष to डुआ है उपन के 4 minus y और यहाँ पे हाँ एक और छीज़ ध्यान रखना अगर सुबोल स fit यहाँ पे xx यह xx ओ अधो आपको यहाँ पेag sub देन आप दीवाई लिखो अब दोस्तों यहां पर यहां पर भी आप चेंज कर सकते हो अब अगर ध्यान से अगर आप देखोगे तो यहां पर जो हमें वैल्यूस दिया है पहले एक बार देखलो मैंने सब पर्फेक्ट लिखा यह सब पर्फेक्ट लिखा उन्हें नहीं तो पता चला कि फिट से लिखना है अब पर्फेक्ट है अब आपको यहां पर करना है दोस्तों नॉर्मल सा इंटीग्रेशन सौल करना है देखो यह बी एक्स वाला है तो बस इसमें से आप एक्स वाले को सौल करना और बाकी सब कॉंस्टेंट हो जाएगा वाय वाला तो मतलब आप जब इंक्रेशन सौल करेगे तो यह जीरो टूफोर ऐसी होगा यहां पर पर जो कॉंस्टेंट हमें उसको देखो मैं वैसी ऐलिख रहा हूं यह देखो यह वाला यह वाला नीचे वाल ऐसी वाला यह पूरा कॉंस्टेंटॉर्स है दी एक्स हैना बस एक्स वाले सौल दोस्तों यह देखो यह 024 अब यहां पे जहां जहां पे आपको यह देखो डी एक्स तो जहां पे एक्स इसके अंदर है वहां पे वैल्यू पुटफ करना है यहां पे 4-1 भी सेम रखा यहां पे देखो एक्स दिख रहा है यह वैल्यू रखना है यहां पे मैं सेम वैल्यू रख रहा हूं और यह स्क्वेर है वैसी रखा तो मैं हर एक स्टेप सॉल करता हूं यह ऐसा मैं जानबुच के रख रहा हूं कि मेरे मेरा यह में की नॉर्मल बच्चों को भी समझ में आना चाहिए और नीचे गया दोस्तों तू है देन अगर मैं यहाँ पर माइनस लेता हूं माइनस ले रहा हूं फिर अगर सबोज मैं इसके अंदर जहां पर एक से जीरो रख रहा हूं अगर यह जीरो हो गया तो इसलिए मैं आगे का फुट नहीं कर रहा हूं आपको मैंने इसलिए मेरा पीछे अला लेक्चर अच्छे से आप देख लेना दैन इसके बाद दोस्तो क्या करना आपको अब अगर आप द्यान से अच्छे से प्यार से अगर देखोगे तो यह स्क्ट और रूट कैंसल हो गया तो फैनली यहाँपे 0 to 4 है यहाँपे e raise to 2y है यहाँपे 4 manage y है यहाँपे 4 minus y क्योंकि स्क्टोर रूट कैंसल हो गया प्वांट 2 है और यहाँपे dy y है अगर आप देखोगे यह दोनों टम से में तो यह दोनों कैंसल हो गया और अब मैं क्या करूंगा वन बाइटू बाहर ले लूँगा क्योंकि वह constant है और मुझे e raised to 2y का बस क्या करना integration निकालना है अब e raised to 2y का अगर integration निकालूंगा दोस्तो तो with respect to y है तो मैं निकाल सकता हो नहीं तो यह constant हो जाता तो यहाँ पर e raised to 2y का integration दोस्तो e raised to 2y और मैंने बोला y के आगे जो number उससे divide करना है और इसका limit क्या है दोस्तो 4 से 0 है अब आपको क्या करना है दोस्तो जश्ट आराम से values को put करो चाहिए तो आप यह वाले values को भी बाहर ले सकते हो तो direct देखो यहाँ पर मैं ऐसा लिख सकता हूं यह constant time में तो 1 by 4 लिख दे रहा हूं और यहाँ पर e raised to 2y और यहाँ पर दोस्तो क्या है 4 और 0 है अब अगर मैं मुझे अगर इससे solve करना है तो 1 by 4 e raised to अब दोपर यहाँ पर 2 है यह दोपर यह 4 आएगा और e raised to 2 multiply by 0 ध्यान से अच्छे से यह 1 by 4 और दोस्तो यह क्या हो जाएगा तो यह 8 हो गया और e raised to 0 क्या होता है दोस्तो e raised to 0 1 होता है तो finally हमारा answer क्या है e raised to 8 minus 1 upon 4 तो इस तरह से हमने यह question solve किया अब चलते है next question की और चलते है next question की और और next question हम solve करते हैं दोस्तो अब अगर आप next question को अगर अच्छे से देखोगे तो यहाँ पर भी अब देखो आप फड़ा फड़ा solve कर सकते हैं सबसाल है यहाँ पर हमें पता चल गया कि यह जो values है यह तो यह लिखा है मतलब यह x के values है यह किसके values है एक्स क और दोस्तो यह जो values है वो किसके values है दोस्तो य के तो finally यहाँ पे गया है y equal to 0 यहाँ पे गया है दोस्तो y equal to 1 यहाँ पे अगर मैं देखो तो x equal to 4y और यहाँ पे अगर मैं देखो तो x equal to 4 बाकि यह तीन values में कुछ प्रॉलम नहीं है यह values के उपर अपने को diagram ड्रॉ करना ह सभी values के उपर अपने को diagram ड्रॉ करना है अब देखो मैं यहाँ पे direct diagram ड्रॉ कर रहा हूं diagram ड्रॉ करते टाइम सबसे रहले मैं क्या करता हूं हमेशा axis ड्रॉ कर लेता हूं अब अगर मैं axis ड्रॉ कर लेता हूं तो diagram ड्रॉ करना मेरे लिए काफी easy हो जाता है और उसके इंदर इसका diagram है x equal to 4y यह हमने draw कर दिया अब यह होने गया दोस्तो y equal to 0 y equal to 0 आपको पता है किसका diagram है x axis का है equation ही है यह भी आपको हो गया then इसके बाद y equal to 1 अब y equal to 1 जो मुझे draw करना है अब मुझे यहाँ पे y equal to 1 है मतलब parallel to axis है पर मुझे नहीं पता ही इसको मैं कहां पे draw करू तो यह वाला भी थोड़े दिर मैं लिख दे रहा हूं x equal to 4 अब x equal to 4 वाला जो है वो मुझे parallel to y axis draw करना है मुझे नहीं पता तो मैं randomly यहाँ पे कहीं पे अगर मैं draw कर दे रहा हूं अगर सबस्थ मैं ऐसे यहाँ पे ले ले रहा हूं यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं यह क intersection के उपर है वो मुझे पता होना चीए तो उसके पहले आप यह intersection निकाल लो जैसे हमने इसके पहले निकाल रहा था तो इसे मैं a दे रहा हूं तो आप वहाँ पे लिख लो find coordinate of a अगर आपको find out करना है तो बहुत easy है वहाँ पे दो equation जो आया है उसे आप solve कर दो पहला equation यह ह अब देखो यहां पर x equal to 4 and दूसरा क्या है दोस्तों दूसरा यह देखो यह equation गया है x equal to 4y आप यह दोनों equation को अगर solve करते हो तो यहां से आपको directly value मिल जाएगा अब देखो यहां पर मैं यह value इसमें put कर रहा हूं तो यह 4 आ गया यह 4y है then यहां पर y equal to दोस्तों क्या है 4 Again 4 by 4 then finally y equal to 1 1 ? तो यहां पर psychology value 1 मिल गया और x का वैल ङेलू अपने को 4 पता ही है तो coordinate आपने को मिल गया 4,1 то x अपना कितना है दोस्तों यहांपर अगर मैं बात करूँ तो x कितना है 4 है और y का value कितना है मतलब y यहाँ पर 1 है मतलब वो जो y equal to 1 है वो हमेशा यहाँ से line पास होगा इसलिए मैं हमेशा बोलता हूगी draw कर लेना नीचे पास होगा कि उपर होगा कि वहाँ से पास होगा तो finally दोस्तों यह वाली जो line है यह वाली जो line है हमारी वो यहाँ से पास होगी तो यह line हमें मिल गया y equal to 1 अब हमने perfect सभी डाइग्राम को draw कर दिया अब अगर आप देखो कि ध्यान से यह अपनी एक line है यह अपनी दूसरी line है green वाली यह तीसरी line है और यह चौती line common region अपने क्या मिल रहा है यह एक line है यह एक line है close region आपको यह मिल रहा है close region जो मिल रहा है यह खुला हुआ है यह नहीं ले सकते यह लेना है तो ऐसे आप नीचे भी अगर diagram draw करते हैं तो आपको region तूरंट पता चल जाता है कि मुझे कौन सा reason लेना चाहिए अब जैसे आप पीछ लेओ ले डाइग्राम में भी आप सेम बाजू में डाइग्राम ड्रॉ करके सकते हैं अब सबसे बड़ा बात है कि strip कैसे लो strip लेते टाइम आपको दोस्तों यह चेक करना है यह क्या है वाई है दिखाए जैसे वहाँ पे एक्स था यहां पर पैरलल टुअओ लेना है फारलल टुअप आपको दोस्तों यहांप यह लिए आपको फॉर कॉमा जीरो दो की यह एक्स एक्स थी तो इस बाइब लिए यह वाली कितना दूल और रिज़ो है पता कर दो यह आपको पता बना जिरो जीरो तो उसके इसाब से आप अपना डाइगराम द्रॉब कर सकते हैं अब देखो मैं यहां पर चेंज कर रहा हूं उसका starting point क्या है ये, और ending point ये है, तो ये वाले point पे equation क्या है दोस्तों, आपको पता है ये वाले point पे equation क्या है, ये वाले point पे, ये वाले point पे x equal to क्या है दोस्तों, 0 आएगा, क्योंकि y x इसे, तो यहाँ पे क्या है गा, x equal to 0, और अगर आप ये वाले, देखो, यहाँ से ले है तो यहां पे हम नहीं okesो करेंगे इसको ये एक mask फोला या जो झाल पॉलदन धीके आठेस यंड गया उर्फने अपने आइसे एसे जाएंगे तो ग्राफ में एक पॉइंट यह दिखेगा ऐसे जाते टाइम और एंडिंग में ये टच हो रहा है तो इसका equation क्या है दोस्तो इसका equation ये ठकाब आपको मिल गया y equal to 0 और जो ending में touch हो रहा है दोस्तो इसका equation क्या है तो इसका equation ये ठकाब यहां पर x equal to 4y पर अपने वह इसको कुन से टम में निकालना y के टम में तो तुरंत आप निकाल लो y equal to x by 4 ध्यान रखना यह सब चीज़े बहुत important है और यही इस पूरे question का यही main खेले यहां पर y equal to xy के दोस्तों 4 है यह y के टम में हो गया अब यहां पर दोस्तों यह y है तो पहले यहां पर dy लिखो साथ में इसके बाद आप dx लिखो अब अगर मैं इसे डारेक्ट सॉल कर दूँ इसी स्टेप पे अगर मैं इसे सॉल कर दूँ तो भी चलेगा चाहिए तो यहां तो एक स्टेप नीचे लिखके सॉल करोगे तो भी चलेगा अब अगर मैं यहां पर सॉल करो तो सॉल करते टाइम यह वाला पार्ट आऐसे आएगा जीरो तुफोर अब पहले वाले सम में मुझे कितना टाइम लगा था अभी मैं कितने ताइमं सॉल कर रहूं यहां पर ई-देखो यहां पर क्यार डी पर अंदर दोस्तो एक्स वाला टर्म है तो यह e-raise to x square इसी तरह से होगा और यहाँ पे कुछ नहीं है तो मतलब one है और one का integration क्या आता है दोस्तो एक्स आता है पर यहाँ पर डिवाय है तो फाइनली one का integration क्या होगा वाय और साथ में यहाँ पर जो भी इसको लिमिट दिया है वो मैं लिख दे रहा हूँ लिमिट यहाँ पर दिया है एक्स बाय फोर और दूसरा लिमिट है दोस्तो जीरो और यहाँ पर गया है डी एक्स है अब अगर मैं इससे systematic तरीके से लिखू तो यह 0 बाय 4 है अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जहां पर भी dy है वहाँ पर आप x बाय 4 रखो तो e raise to x square ऐसे ही होगा और यहाँ पर y की जिगा पर क्या आएगा दोस्तो x बाय 4 माइनस अब यहाँ पर आप क्या करो पता ह अब अगर मैं आगे solve करने जाओं तो आपने अगर मेरा फॉर्स लेशन देखा होगा फॉर्स लेशन वीडियो आप से आप देख लेना differential equation of first order and first degree तो वहाँ पर हमने कुछ सीखा है देखो मैं constant बाहर ले ले रहा हूं 1 by 4 बाहर हो गया यह क्या हो गया जीरो टू 4 हो गया औ और यहाँ पर क्या होगा दोस्तों e raise to x square multiply by x और यह क्या होगे dx हो गया अब अगर आप ध्यान से अगर देखोगे अब तो अगर यह नहीं भी करोगे तो भी चलेगा ध्यान से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर x square है और अगर मैं यहाँ पर चीजों को solve करने जाओ तो u into v rule आ जाएगा अब u into v rule से अगर solve करने जाओ तो बहुट time जाएगा इस सेचा मैं यहाँ पर substitution कर ले रहा हूँ आप integration में अगर ऐसा करते हो तो यहाँ पर limit change हो जाता है यह याद रुखना हमने 12 में पढ़ा है इस समय हमारा यहाँ पर जो वैल्यूज है एक वैल्यू कितना है जीरो है और एक्स का दूसरा वैल्यू कितना दूस्तों 4 है फाइनली अब मैं इसको कौन से टम में कनवर्ट कर रहा हूँ डीटी के टम में कनवर्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखो टी स्क्वार्ट यहाँ पर टी इक स्क्वार्ट तो एक बार में यहाँ पर यहाँ पर जीरो पूट करूंगा यहाँ पर कर रहा हूँ यहाँ पर दूखस्वार प्लव स्कूर तो समुष्ण नेका न्या जो बनेगा यह बहुत सारे लोग लिखते हैं। थाना बोल रहा है यह बहुत जरूरी है इस्टेप आप डारेक आंसर नहीं लिकाल सकते, बुक में भी answers wrong लिखे, direct है, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो mostly हमें अपना t check करना है, जो पहले हमारा 0 to 4 था, अब वो हमारा क्या हो गया, 0 to 16 हो गया, यहाँ पे दोस्तों क्या है, 0 और यहाँ पे 16, और उसके बाद e raise to, e raise to x square है न, x square equal to क्या दोस्तो तो t है, यहाँ पे क्या हो जाएगा t, और finally हमें पताएगी है, x और dx के place पे आपन क्या लिखेंगा, x, dx वे, dt by 2, यहाँ पे क्या हो जाएगा, dt by 2, finally क्या हो जाएगा, 1 by 4 है, यह 2 बाहरा आगया, तो finally यह 4, 2 है कितना हो जाएगा, 8, direct 8 लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे 0 to t, 16 है, e raise to t है, और यहाँ पे क्या है, dt है, finally यह 1 by 8, अब e raise to t का, अगर मैं integration निकालो, तो जोस्तो क्या हैगा, e raise to t यहाता है, आपको पता होगा, और यहाँ पे क्या हैगा 16, और यहाँ पे क्या 1 by 8, e raise to 16, minus, e raise to 0, मतलब 1, तो यहाँ पे यह question हमारा क्या होगा, तो इस तरह से हमने यह question भी complete कर दिया, अब चलते हैं, next question की वर, और next question लिखते हैं, next question भी हमने लिख दिया दोस्तों, अब next question हम फड़ा फट solve करते हैं, अब यह question भी जैसे हमने देखा, first question में हमें मुझे थोड़ा लंबा time लगा, second question की अंदर, उससे कम time लगा, third question में उससे भी कम time लगेगा, और देखो, इस question को भी हम फड़ा फट solve करते हैं, और यह बहु इकोल टु क्या है, 0 और x इकोल टु क्या है, दोस्तों, 1, then y इकोल टु क्या है, यहाँ पर 0 है, और y इकोल टु क्या है, दोस्तों, under root of 1-x2, और अगर मैं finally अगर इससे और simplify करूँ, तो मुझे यह square root यहाँ पर ले लूँगा, तो यह y2 हो जाएगा, और यह क्या 1-x2, औ अगर मैं simplify करूँ, तो दोस्तों, x यहाँ पर आजाएगा, तो x2 plus y2 equal to y, तो मुझे यह समझ में आगया, और मैंने वैसे starting में ही आपको बोला कि इस तरह से अगर कोई भी equation आता, तो समझ जाना circle है, तो यहाँ पर, अगर मैं एक circle draw कर लूँ, सबोज मैंने यहाँ पर एक circle draw कर लिया, अब यहाँ पर मैंने एक circle draw कर लिया, अब circle draw करके, मैं यह भी कर दे रहा हूँ, अब देखो यहाँ पर, अब आपको पता होना चाहिए कि इस में से आपका कौन सा reason है, उसके according आपको क्या करना है, question को solve करना है, अब यहाँ पर आपको यह समझ में आ रहा है, कि यहाँ पर क्या है, मतलब circle का जो radius है, मतलब यह समझ में आ रहा है, कि यह क्या हो जाएगा, 1,0, यह क्या हो जाएगा, 0,1, अभी तक मैं इतना ही plotting कर रहा हूँ, चाहिए तो यह दोनों भी कर सकते है, minus 1,0 और यहाँ पर 0, minus, अब अगर आप देखो के x equal to 0, x equal to 0 मतलब यह यह क्या हो गया, x equal to 0, यह देखो यह, यह भी मैंने draw कर दिया, x equal to 0, अब अगर आप देखो के y equal to 0, y equal to 0 भी दोस्तों मैंने यह draw कर दिया, यह क्या हो गया हमारा y equal to 0, प्लीज अच्छे से दीवास को बिठा लेना, इसके बाद x equal to 1, अब x equal to 1, हमको पता यह 1 है, पर यह x पर 1 draw करना है, दोस्तों, x वाला हमें सब parallel to y होता है, मतलब यहां से जाएगा, कि यहां से तो सर यहां से जाएगा, यहां से, पोड़ा सा सीधा नहीं है, तो यह x equal to क्या हो गया है, दोस्तों, तो overall, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो अपने reason में, तो हमें यह समझ में यह था, यह था, फिर finally यह था, और यहां से ऐसा पूरा का पूरा circle गया है, अब अगर आप ध्यान से अगर अच्छे से अगर आप देखोगे, बहुत अच्छे से अगर सिस्मेटी तरीके से देखोगे, तो आपको समझ में आ रहा ही है, अपना reason यहां पे, दिखाई दे र देना है, अब यहां पे आपके मन में एक question आ रहा है, कि sir, मैं मेरे diagram में strip कैसे draw करूँ, strip draw करते राइम देखो, यहां पे आपको दिख रहा है, यह x है, तो आपको strip parallel to x-axis draw कर रहा है, मतला आपका strip इस तरह से draw होगा, दोस्तों, आपको कोई confusion है यह नहीं, बहुत easy करके दि हो, अब आपको यहां पे क्या करना है, दोस्तों, integration देखो, मैं ले रहा हूँ, अगर यहां पे, जो भी values लिखे, इससे मैं लिख दे रहा हूँ, e raise to y, e raise to y plus 1, और, यहां पे 1 minus x square, बहुत गर्मी है, minus y square, और, यहां पे dy है, और, यहां पे dx है, जो है, वो मैं लिख दे रहा हूँ, इस पैटिक मैंने देखो, पूरा का पूरा perfect लिखा है, लेक्षर थोड़े से बड़े हूँगे, मैं चाहता हूँ कि हर variety के questions solve कर रहा हूँ, अब यहां पे अगर आप देखोगे, तो यहां पे देखो भई, x 0 to 1 है, और यहां पे 0 to something है, पहले यहां पे y, y है, तो अपना पहला, यहां पे दूसरा y, y है, तो मतलब यहां पना पह value हो गया, अब अगर यहां पे आप देखोगे, यह पहला आला xx है, तो मतलब इसको xx में convert करना, x में ऐसे जाना रहता है, तो अगर आप पहला आला यहां पे देखोगे, तो आपको पता है कि यह, sorry, यह क्या होगा, x equal to 0 उपर देखो लिखाओ, तो यह क्या होजाएगा, x equal to, यहां पे क्या 0 है, और अगर आप देखोगे, यह ऐसा है, तो हमारे street last में यहां पे touch है, मतलब यह वाले line से अपने को x का value चीए, किसका value चीए x का, x का value अगर इस वाले line से अगर आपको चाहिए, तो यहां पे दोस्तों आप x square ऐसी रखोगे, 1-y square करोगे, तो finally x equal to under root of 1-y square, इस तरह से आपको values निकालना है, तो x equal to यहां पे आप लिखोगे, under root of 1-y square, यह values direct मत पुट कर देना, आप समझना कि कैसे values आए है, अगर आप direct अगर हर values को put कर दोगे, तो फिर कुछ मतलब नहीं है, फिर आप दूसरा अगर question घुमा के आए, तो आप कैसे लिख यहां पे है, यह अगर आप देखोगे तो यह जो values हैं, वो x के है, तो यहां पे आप सबसे पहले पहला dx कर दो, और दूसरा क्या कर दो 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 तो अब आप इसे solve जब करोगे, तो solve करते टाइम आपको क्या ध्यान बखना है, 0 to 1, अब दो यहां पे मैं लिख र और यहां पे e raised to y plus 1 है, और दोस्तो यहां पे, यहां पे solve करते टाइम आपको बहुत अच्छे सोचना है, देखो यह dx है, तो मतला हमारा x वाला function जो है, वो x है, और x वाला function अपना minus में है, तो root में अपने बास minus में कोई formula है कि upon में, sir आपने दिया है क्या, आप जाके मेर lecture number first देख लो, lecture number अगर आप first देखोगे मेरा, तो मैंने इस तरह के formulas दिये है, और अगर आप बहुत अच्छे देखोगे, तो मैंने first order differential equation जो है, lesson, उसमें मैंने पूरे integration के formulas एक साथ दे दिये, तो उसी में दिया था, तो यह formula आपको याद होना चाहिए, a square minus x square, dx, equal to क्या x है, minus x square ऐसे लिखा, और यह जो term है, यह दोनों के दोनों constant है, one minus y square constant है, बट दोस्तों यह square form में चीए, whole raise to square चीए, तो आपको मैंने सिखा है, कभी भी अगर कोई भी number, for example, 5 को अगर मुझे square form में लिखना है, तो under root 5 पहले लिखो, फिर square कर दो, तो ऐसी one minus x square को अगर मु यहाँ पे यह वाले पार्ट को आप पहले root form में लिखो, और यह पूरे का क्या कर दो, आप square कर दो, और यहाँ पे, अब यह dx हो गया, और यह dy हो गया, अब आपको चीजों को solve करने में बहुत मजाएगा, प्लीज, ऐसे चीजों को समझने, इक पोसिस किया करो, यहाँ पे प्लेश वान, यहाँ परफेक्ट, अब मैं क्या करूंगा, अब यहाँ पे, यह वन अपन सम्तिंग है न, वन अपन सम्तिंग यह, यह वाला formula हैगा, यहाँ फॉर्बला क्याएगा, दोस्तो, sin inverse x, x का value क्या है, दोस्तो, x है, x, sorry, sin inverse x by a, a का value क्या है, दोस्तो, जो bracket के अं साथ में जो अपना वैल्यूस है यहां पर लिख दो वन माइनस वाय स्क्वेर और यहां पर दोस्तों जीरो और यह क्या डी वाय और बहुत आराम से वैल्यूस को पूट करो ज्यादा खाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है अब यहां पर आपको मेरा कोरॉलरी भी हैल पाएग आप यहां पर यहां पर इसके अंदर अगर शर्प पूरा का वैल्यूस को ही रिखते हैं और अगर सब्सक्राइब अब यहां जीरो पूट कर रहा हुत यह पूरा का पूरा पूरा ठरम 0 हो जाएगा तो वह बैल्यू मैं नहीं रखूंगा और यहां पर टाडरेक क्या आ अब मैं आगे चलता हो दोस्तों अब लगबग हो सकता कि मेरे एंसर आ जाए अब आगे मैं लिखते टाइम क्या ध्यान रखूँँगा तो यहां पर यह पर यह पाई बाई बाई टू में बाहर ले ले रहा हूं लॉग आफ एक लिख सकते हो कभी भी अगर कोई फंक्सें और उपर उसका डेरिवेटी अब देखो ईवाए प्लस वन का उपर डेरिवेटी एटी एगी वन का डेरिवेटी जीरो हता है तो अगर ऐसा है तो डारेक मैं इसका अंसर लॉग ओफ एप लिख सकता हो यह पाई बा वन मतलब रॉन ही और मैं पुड़किल ऊप्लस अब अगर मैं इसे आगे एंसे यहां पर ने क्या किया वन पुड़किया उड़ेटी इस वन हुआ यहां यहां पर यह वैसी रहेगा यहां पर फिरसे वाई की जीरो क्या चाहिए टू लॉग अच्छे से ज्यान दो फिश्माटिक तरीके से यह यह प्लस वन ऐसे हो जाएगा और यहां पर दोस्तों लॉग इस वन वन होता है one plus one two होगा फाइनली यहां फिर से एक लॉग रूल लगेगा लॉग रूल आपको पता होगा दो सब बेसिक बता रहो लॉग एम माइनस लॉग एइन एम फ्लास में पड़ा तो लॉग एम माइनस एन आएगा जैसे यहां तक एंसर तो आपका आ गया यह पाइबाइट यहां पर लॉग वन टाइम लिखूँगा उपर वलाई यह एम हो गया और इसके बाद और अगर आप इस वीडियो को देखो गए तो बहुत अच्छे तरीके से आपका यह topic complete हो गया है वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों, मिलते हैं next lecture में अब जीतना हो सेगे अपने दोस्तों तक share करो, जल्दी ही next lecture आ जाएगा जैहिन दोस्तों